Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे designer sleeves और इसे बनाने के लिए हमने फैब्रिक भी ले लिया है। तो पहले इसकी जो मार्किंग है वो हमें पेपर पर करनी है। तो यहाँ से सबसे पहले हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर टोटल लेंथ हमें यहाँ पर रखनी है सेवन इंच और वन इंच मार्जिन का ऐड करना है। तो एट इंच पे मार्क करके लाइन को ड्रॉ करेंगे। अब जो हमारी sleeves है उसका आर्मोल है nine point twenty five inch, ठीक है। तो यहाँ पे हम nine point twenty five inch पे मार्क करेंगे और इससे हमें एक्स्ट्रा लेना होगा पाँच से छः इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक। तो हमने यहाँ पर साढ़े छः इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लिया है और यहाँ से हम फोर इंच पर sleeves को डाउन करेंगे। ये देखिए इस तरीके से ये सेंटर है, सेंटर पर हमें एक मार्क कर देना है। पहले हम इसको कट कर देंगे। तो सेंटर से हमने एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दी है। अब यहाँ पे हमें मार्क करना है फोर इंच पर, यहाँ से हम मार्क करेंगे टू इंच पर और इन दोनों मार्किंग को मिलाते हुए हमें यहाँ पे शेप ड्रॉ करना है। ये देखिए इस तरह से, और इसे हम कट कर देंगे। तो कट करने से पहले हमें यहाँ पे टू इंच है, इस तरह से मार्क करना है और ऐसा शेप दे देना है। अभी इसे हमको कट करना है। ये देखिए, तो ये हमारी जो sleeves है वो इस तरीके से आ जाएगी। एक sleeves दूसरे के ऊपर ऐसे ओवरलैप होगी, यहाँ पर हमारी प्लेट्स आएंगी। तो इसे हमें लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को स्टिच कर लेना है साथ में, और पेपर के बराबर ही हमें इसे कट करना है। तो देखिए हमने यहाँ पर इसे पेपर के बराबर ही कट किया है। लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को साथ में स्टिच भी कर लेना है। दूसरा पार्ट हमारा इस तरीके से है। दोनों पार्ट को स्टिच कर लिया, लाइनिंग और मेन फैब्रिक दोनों को साथ में।
अब यहाँ पर हमें प्लेट्स डालनी है, तो छोटी-छोटी प्लेट्स डालेंगे। दूसरी साइड से भी इसके अपोजिट साइड पर प्लेट्स डालनी है। ये देखिए इस तरह से ये इसके ऊपर इस तरह से ओवरलैप होगी। तो अभी प्लेट्स जो है वो हमें थोड़ी सी नीचे तक आने देनी है, तो हम थोड़ा सा दूर दूर इसको प्लेट्स डालेंगे। अब हमें यहाँ पर इसमें पाइपिंग अटैच कर देनी है। और इस वाले पार्ट्स में भी हमें पाइपिंग को अटैच करना है। अंदर के साइड फोल्ड करेंगे। अंदर के साइड हमने इसको फोल्ड कर दिया। यहाँ पर हमें इस तरीके से स्टिच कर देना है। तो देखिए हमारी जो sleeves है वो इस टाइप से बन गई है और दोनों ही sleeves हमें यहाँ पर बना लेनी है। एक बार चेक कर लेंगे कि इसका लुक किस टाइप से आएगा। तो देखिए जो हमारी एक्स्ट्रा जो आई है, एक्स्ट्रा जो पफ बना है ना वो फ्रंट के साइड पर आएगा, ठीक है। ये देखिए इसको इस तरह से फोल्ड करेंगे, ये हमारा राइट साइड पर इस तरह से स्टिच हो जाएगी। तो ये जो पाइपिंग है वो राइट साइड पर देखिएगी। हमने इसमें लटकन भी लगा दी है। ये हमारे sleeves का फाइनल लुक है। तो sleeves बनकर कंप्लीट हो गई है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.